पहले सवाल कई लोगों ने मुझे पूछा कि अलग-अलग विचारधारा की लोग है, राजनीती में विचारधारा तो अलग होनी चाहिए, इसी को तो प्रजातंत्र मानते हैं कुछ लोगों को ऐसे लग रहा है कि परिवार के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं, हाँ देश हमारा परिवार है और इस परिवार के लिए हम लड़ रहे हैं, देश ही हमारा परिवार है तो इस परिवार को हमें बचाना है और लड़ाई हमारी एक पार्टी की खिलाफ या एक व्यक्ति की खिलाफ नहीं है, लड़ाई हमारी निती की खिलाफ है, तानाशाई की खिलाफ है, जैसे एक वो पिक्चर आये था, मैं हूना, वैसे हम है न, आप क्यों डरते हो, चिंता मत करो, एक व्यक्ति या एक पार्टी मतलब देश नहीं हो सकता, पुरी देश की जनता मतल और बेहनों, दूसरी काम्याब मीटिंग हुई है हमारी, और आपने देखा होगा, तानाशाई के खिलाफ जनता इकटा हो रही है, खरगे साब, आपने तो हमारे अलन्स का नाम बता दिया, लेकिन मैं तो इंडिया, भारत, जिसके लिए हम लड़ रहे हैं, उसी को लेके हम आगे जाएंजे, इसलिए तो हम इखटा आए है, और आप देखते होंगे पहले सवाल कही लोगों ने मुझे पूछा कि अलग-अलग विचारधारा की लोग है, राजनीती में विचारधारा तो अलग होनी चाहिए, इसी को तो प्रजातंत्र मानते हैं, लेकिन इसके परिवार है, तो इस परिवार को हमें बचाना है, और लड़ाई हमारी एक पार्टी की खिलाफ या एक व्यक्ति की खिलाफ नहीं है, लड़ाई हमारी निती की खिलाफ है, तानाशाई की खिलाफ है, और जैसे एक जमाने में आजादी की लड़ाई हुई थी, तो अब आज आजादी खत्रे में आई है, तो इस आजादी के लिए हम सब इखटा आये हैं, और पक्का भरोसा है, कि हम काम्याब रहेंगे, हो जाएंगे, और देश के जनता के मन में एक डर है, कि अब क्या होगा, तो हम इतना उनको एक ऐसास दिलाना चाहते हैं, कि विश्वास दिलाना कि डरो मत, हम है, हम है, जैसे एक वो पिक्चर आये था, मैं हूना, वैसे हम है ना, आप क्यो डरते हो, चिंता मत करो, एक व्यक्ति या एक पार्टी मतलब देश नहीं हो सकता, पुरे देश की जनता मतलब देश है, और देश की जनता आप इंडिया और भारत बनकर सामने आ चाता हूं, मुख्यमंत्री जी को देना चाता हूं, बहुत ही अच्छी मीटिंग हुई, और अगली मीटिंग हम महारश्ट्र में करेंगे, मुंबई में करेंगे, तारीक तो हम तई करेंगे ही, लेकिन अगली मीटिंग हम मुंबई में करेंगे, सबको धन्यवत देना चात करता हूँ जय हिन जय महारास्ट्राइब शुक्रिया उद्व जी